अज से नोरात्री का देवर चालू हो चुका है। इन दिनों मतक के आरत्ना करने का विशेश महत हुए। मतक के आरत्ने के लिए चोट के साथ में जुआरे भी लगाया जाते। आखिर विए जुआरे क्यों लगाया जाते हैं आईये चनते हैं पंडिक चीसे। जी भारत वर्ष में एक प्रशाड स्टेवार बनाया जाते हैं। नोरात्री के बने बात कर रहे हैं। नोरात्री साल भर में चार नोरात्र आती हैं। दो गुप्त आती हैं, दो सिद्धा आती हैं। एक केत्री नोरात्री कहा जाती हैं। यह गणे सुस्वर के पास सराथ पक्ष के पश्चाद सर्दी नौरात्री आती हैं यहाँ पर घर घर में हिंदु धर्म का वेक्ति भक्रती देवी के आराधना करता है तसा नो दिन तक उनकी आराधना पूजन करते हैं और अलग-अलग फ्रतों में उनको पूजा जाता है। तसा उनका पूजन किस प्रकार करना चाहिए, कैसे करना चाहिए यह पूजन में अनेक प्रकार की वस्तूर का उप्योग होता है। जो शर्दी नौरात्री हैं यह अब 3 तारिख से तीन अक्तुमबर से प्रारम हो रही है इस दिन सुभे प्रादकार उट करकरके घर को सच्छ करकरके वहाँ पर दिवी की स्थापना का पूजन आधी कारी किया जाता है पूजन में अनेक प्रकार की व्यवस्था की जाती है कि वहाँ पर जल की विवस्ता हो पात्र की विवस्ता हो अनेक प्रकार से क्रिया की जाती है कलस के लिए नारिया रादी को भी चुना जाता है और विशेस प्रकार से अलग-अलग प्रकार से विवस्ता की जाती है पराणिक कठ्षव के निसारमान निता है जाता है कि प्रच्वि का जो पहला अन्न था उसलिए गवी जाती है